Hello friends, welcome back to my channel. चेहरे पर अगर ड्राइनेस हो गई है, स्किन उतरने लगी है, एक्नी प्रॉब्लम है, डार्क स्किन हो गई है, डेड स्किन हो गई है या अनवांटेड हेयर की प्रॉब्लम है, तो आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऐसा Remedy लेके आई हूँ जो आपके बहुत काम आने वाली है। निखरी खिली खिली बेदाग और गोरी त्वचा हर किसी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, लेकिन कई बार क्या होता है कि सनटैन की वजह से, धूल मिट्टी के कारण, बढ़ती उम्र के कारण क्या होता है कि चेहरा जो है एकदम से डैमेज हो जाता है। इन सब प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए मैं बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, ये जो face pack हम बनाने जा रहे हैं इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए sugarcane यानी कि गन्ना। फिर गन्ने के पीसेस को छुरी से काटकर अलग कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमने इन पीसों को काटकर अलग कर लेना है। ये काटना बहुत ही आसान है। जो गन्ने की गांठ सी होती है उस पर छुरी नहीं मारनी है, नहीं तो क्या है कि छुरी ख़राब हो जाएगी। देखिए जिस तरीके से मैं थोड़ा दूर से ही काट रही हूँ, आपको भी उसी तरीके से दूर से काटना है और ये बड़ी ही आसानी से कट जाता है। फ्रेंड्स, गन्ने से हम जो ये face pack बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही इफेक्टिव और असरदार Remedy है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। तो देखिए इस तरीके से हमें जितने पीस चाहिए हमने काट के ले लेने हैं। तो देखिए मुझे जितने गन्ने के पीस चाहिए थे मैंने उतने काट लिए हैं। अब क्या करना है कि छुरी की सहायता से इसके छिलकों को भी निकाल लेना है। आपने गन्ना काटना और छिलके निकालने का काम बड़ी आराम से करना है, नहीं तो क्या है कि हाथ में चोट लग सकती है। मैंने वीडियो यहाँ पे फास्ट किया है इसलिए लग रहा है कि मैं बड़ा तेज़ कर रही हूँ, लेकिन मैंने बड़ा आराम से किया है। तो देखिए मैंने यहाँ पे छिलका भी निकाल लिया है। अब क्या करना है कि ये जो इसकी गांठ सी है इसको भी हमने काट लेना है। तो देखिए ये भी बड़ी आसानी से कट जाती है। अब हमने गन्ने को काट कर और छिलकर तैयार कर लिया है। अब हमने क्या करना है कि गन्ने को धो लेना है और फिर धोने के बाद इस तरह से इसके छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। ये पीस भी बड़ी ही आसानी से हो जाते हैं। गन्ने में जो विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं वो हमारी स्किन को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। ये हमारे कील मुहासों को भी रोकते हैं और हमारी एंटी एजिंग को भी कम करते हैं। कई बार क्या होता है कि किसी किसी के फेस पे समय से पहले ही बुढ़ापा आ जाता है, गन्ना उस समस्या को भी दूर करता है। देखिए मैंने गन्ने के पीस करके इसको जार में डाल लिया है। अब हमने क्या करना है कि इसको पीस लेना है। तो देखिए मैंने पीस भी लिया है। अब हमने क्या करना है कि छलनी की सहायता से इसका जूस हमने निकाल लेना है। जब आपने गन्ने को पीसना है तो इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको लगे तो आपने क्या करना है कि थोड़ा सा दूध ऐड कर लेना है और फिर पीस लेना है, लेकिन मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। गन्ने के हमने बिल्कुल छोटे छोटे पीस करने हैं, जिससे क्या है कि गन्ना बड़ी आसानी से पिस जाएगा। गन्ने का जूस हमारे फेस के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। इससे हमारे चेहरे पर कील मुहासों के निशान जो पड़े होते हैं वो भी एकदम से ख़त्म हो जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने गन्ने के जूस को निकाल लिया है। इसी तरीके से आपने भी निकाल लेना है।
ये जो गन्ने का जूस हमने निकाला है ये हमारे फेस की हर समस्या को दूर कर देगा। अब हमने कटोरी में 1 चम्मच चावल का आटा डाल लेना है। चावल का आटा हमारी स्किन को गोरा करने का काम करता है। अब इसमें ऐड करना है 1 चम्मच हनी। हनी हमारे फेस को मॉइस्चराइज करके उसके दाग धब्बों को दूर करने का काम करता है और फेस की एक्नी प्रॉब्लम को भी ख़त्म करता है। अब हमने इसमें ऐड करना है 1 चम्मच कच्चा दूध। दूध हमारी स्किन पे क्लींजिंग का काम करता है और उसको ग्लोइंग करने में मदद करता है। और फिर हमने ऐड करना है 2 चम्मच गन्ने का रस। फ्रेंड्स, ये जो face pack मैं आपको बनाकर बता रही हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त Remedy है। मैंने इसे खुद ट्राई किया है तभी आपसे शेयर कर रही हूँ। पेस्ट को मिक्स करते बार अगर आपको लगे कि ये ठीक है तो आपने क्या करना है कि इसमें गन्ने का जूस और ऐड कर लेना है और फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए, मैंने थोड़ा सा गन्ने का जूस ऐड कर लिया है। अब मैंने क्या करना है कि इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि हमारे चेहरे पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे कई बार क्या होता है कि ड्राई स्किन हो जाती है, डार्कनेस हो जाती है, या झाइयाँ झुर्रियों के निशान पड़ जाते हैं, कील मुहासों के निशान पड़ जाते हैं। तो क्या होता है कि वो चेहरे से जाते ही नहीं है और फिर हम इसके लिए क्या करते हैं कि पार्लर जाके अपने हज़ारों रुपये खर्च कर देते हैं, लेकिन फिर भी हमें कोई असर नहीं दिखता है। इस Remedy को आप ज़रूर ट्राई करके देखना, इससे आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। तो देखिए, मैंने इस Remedy को तैयार कर लिया है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसको यूज़ कैसे करना है। देखिए, मैं आपको अपने हाथ पे यूज़ करके बता रही हूँ। इसी तरह आपने क्या करना है कि अपने चेहरे पर इसे अप्लाई करना है। आपने अपने चेहरे पर इसकी एक मोटी सी परत बना लेनी है। लेकिन आपने इसे चेहरे पर लगाने से पहले क्या करना है कि अपने चेहरे को साफ पानी से धो लेना है, तभी इसे अपने चेहरे पर आपने अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो देखिए, इस तरीके से आपने अपने फेस पर इसकी एक मोटी सी परत लगा लेनी है और फिर क्या करना है कि 15-20 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। तो देखिए, मैंने जो पेस्ट हाथ पे लगाया था वो सूख चुका है। चलिए अब बताती हूँ कि इसको कैसे निकालना है। आपने क्या करना है कि धीरे धीरे हाथों से इस तरह से मसाज करते हुए इसे निकालना है। इस पेस्ट को लगाने से आपके फेस की डार्कनेस, दाग धब्बे, कील मुहासों के निशान, झाइयाँ झुर्रियों के निशान जो है वो सब प्रॉब्लम तो खत्म होगी ही होगी, लेकिन क्या होगा कि जो आपकी अनवांटेड हेयर प्रॉब्लम है वो भी खत्म हो जाएगी। ये Remedy बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और असरदार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि आपको Remedy पसंद आई या नहीं। तो देखिए, मैंने मसाज करते हुए अपने हाथों से इस पेस्ट को निकाल लिया है। इसी तरीके से आपने क्या करना है कि अपने फेस से इसे मसाज करते हुए निकाल लेना है और फिर ताज़ा पानी से अपने फेस को धो लेना है। तो देखिए, मैंने अपने हाथों को पानी से धो लिया है और मुझे अपने हाथ बहुत ही सुंदर और सॉफ्ट दिख रहे हैं। और फिर कोई क्रीम ले लेनी है, फिर इससे अपने चेहरे या हाथों की 1 या 2 मिनट के लिए अच्छे से मसाज कर लेनी है। मसाज करने से क्या होगा कि हमारा चेहरा या हाथ और भी ज़्यादा अच्छे और मुलायम हो जाएंगे। तो इस तरीके से मसाज करना बहुत ज़रूरी है।
फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस कोने में देखी जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने हाथों की मसाज कर ली है। इसी तरीके से आपको भी अपने फेस की मसाज कर लेनी है। फ्रेंड्स, आप इस Remedy को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, आपको इससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये बहुत ही असरदार और ज़बरदस्त Remedy है। आप इस Remedy को यूज़ करने के बाद ब्यूटी पार्लर जाके फेशियल करवाना बिल्कुल भूल ही जाओगे। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.